Hey students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। लास्ट क्लास में मैंने आपको आर्टरीज और वेन्स के बारे में पढ़ाया था, बहुत छोटा सा वीडियो बनाया था, मेरे ख्याल से वो चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ कि कार्डियक एक्टिविटी कैसे रेगुलेट होती है। अपन लोगों ने ब्रीदिंग का रेगुलेशन पढ़ा था, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कैसे क्या काम करता है, ये सारी चीज़ें बताई थी। आज कार्डियक एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है, बहुत छोटा सा, बहुत प्यारा सा, बहुत क्यूट सा टॉपिक है ये, ठीक है। मैडम पढ़ाई भी कभी क्यूट हो सकती है? अरे क्यों नहीं हो सकती, जब इंसान हो सकता है तो पढ़ाई क्यों नहीं हो सकती, ठीक है। तो बड़ा ही क्यूट सा टॉपिक है, आज इस क्यूट से टॉपिक को आज अपन लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें अपन को मैं आपको ये सिखाऊंगी कि बेसिकली वैसे तो आपका हार्ट जो होता है वो मस्कुलर हार्ट है और उसमें जो ऐसे नोड होता है वो अपने आप एक्टिवेट होता है, उसमें जो भी हार्ट बीट जनरेट होती है वो स्पॉन्टेनियस होती है, इसमें अपने दिमाग का कोई रोल नहीं होता। पर फिर भी, पर फिर भी कहीं ना कहीं आपका हार्ट आपके दिमाग से थोड़ा सा कंट्रोल तो होगा ही, क्योंकि आपकी बॉडी में जितनी भी ऑर्गन है वो कहीं ना कहीं आपके नर्वस सिस्टम से तो जुड़े हुए हैं ना, तो इसलिए आपका हार्ट भी थोड़ा बहुत रेगुलेट होता है हार्मोन्स और नर्वस कंट्रोल से। वैसे आपका हार्ट जो है ऑटो रेगुलेटेड है, वो अपने आप काम करता है। आपके हार्ट में जो S A node, AV node, N node है, ये अपने आप ही एक्टिवेट होते हैं, अपने आप ही आपका हार्ट बीट होता है और अपने आप ही सारा काम होता है। पर फिर भी इसमें कुछ percentage, little bit percentage of जो कंट्रोल है हार्ट बीट का, वो थोड़ा सा आपके नर्वस सिस्टम के पास है और थोड़ा सा हार्मोन्स के पास है, ठीक है। So let's talk about it कि आपका हार्ट किस तरीके से नर्वस और हार्मोन्स के थ्रू कंट्रोल, नर्व्स और हार्मोन्स के थ्रू कंट्रोल होता है। So let's start. देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आपके medulla oblongata, what is a medulla oblongata? Medulla oblongata is the connection in between the brain and the spinal cord, ठीक है। So medulla oblongata is the connection in between the brains and the spinal cord. Medulla oblongata में दो सेंटर्स होते हैं, जो कि होता है कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर और एक होता है कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर, ठीक है। ये दोनों सेंटर आपकी कार्डियक एक्टिविटी को बढ़ाते हैं या घटाते हैं, ठीक है। कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर नाम से ही समझ में आ रहा है कि कार्डियक एक्टिविटी को ये बढ़ाएगा। एक होता है कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर, नाम से ही समझ में आ रहा है कि कार्डियक एक्टिविटी को घटाएगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बीच का connection is the medulla oblongata. Medulla oblongata हमारे हार्ट बीट को रेगुलेट करता है। क्या करता है? रेगुलेट करता है, ताकि आपका हार्ट तेज काम कर सके या धीरे काम कर सके। अब मैं पूरी चीजें बोलकर समझा रही हूं, फिर डायग्राम से समझाऊंगी, फिर स्लाइड से समझाऊंगी, ठीक है। पहले सुनो, देखो आपके हार्ट, जो आपका मेड्यूला ऑब्लोंगेटा होता है वो कैसे हार्ट बीट को कंट्रोल करता है, मेरी बात को ध्यान समझना। आपका जो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा होता है, इन दोनों सेंटर से, या मैं ये कहूँ कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के पास से दो नर्व्स गुजरती हैं। कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर के पास कौन सी नर्व्स होती हैं? पैरासिम्पैथेटिक नर्व, और कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर के पास होती है सिंपैथेटिक नर्व। मैडम ये क्या बोल रही हैं आप? मैं बिल्कुल आपको छोटा सा आ, मैं बोलूँ पार्ट समझा रही हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है। नर्वस सिस्टम, ठीक, नर्वस सिस्टम को हम लोग बेसिकली दो पार्ट में बांटते हैं, एक होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, एक होता है peripheral nervous system. Done. Peripheral nervous system का ही पार्ट होता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, ठीक, ANS. ओके, फुल फॉर्म लिख देती हूं मैं, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। ओके, ठीक है, ध्यान से समझना इसके बारे में, ठीक। सो, आपके नर्वस सिस्टम का एक पार्ट होता है peripheral nervous system. Central nervous system जो बॉडी के सेंटर पे प्रेजेंट होता है। सेंटर पे क्या प्रेजेंट होता है? एक प्रेजेंट होता है ब्रेन, दूसरा प्रेजेंट होता है spinal cord. Done. Central nervous system से क्या बाहर आती है? सेंट्रल, सेंट्रल मतलब बीच में। अब बीच में तुम्हारी बॉडी को मेरे से पीछे से देखोगे तो सर प्रेजेंट होगा और स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो बॉडी में पीछे मतलब सेंटर पे जो प्रेजेंट होता है, ठीक है, it is like brain and the spinal cord, ठीक। तो आपकी बॉडी के जो सेंटर पे प्रेजेंट होता है उसको कहते हैं, उस पार्ट, उन पार्ट्स को किसमें इंक्लूड करते हैं? सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। पर सेंट्रल नर्वस सिस्टम से क्या बाहर आती है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से बाहर आती है नर्व्स। कौन सी नर्व्स बाहर आती हैं? सिंपैथेटिक नर्व्स बाहर आती हैं, सिर्फ आई बात समझ में, नर्व्स बाहर आती हैं, ठीक। तो इसको आप किसके अंदर पढ़ते हैं हम लोग इनको? हम लोग इनको पढ़ते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। पेरिफेरल मतलब किनारे किनारे, बाहर की ओर। तो सेंटर से जो बाहर की ओर जाता है वो सब हम लोग किसमें पढ़ते हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में पढ़ते हैं, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, पेरिफेरल का ही एक पार्ट होता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। अब पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का जो पार्ट है वो है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। सपोज अब मेरी बात को ध्यान समझना, ठीक, मैं तुम्हें एक बेहतरीन एग्जाम्पल बताती हूँ। अब जैसे इस रूम में मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ और अपने जो भैया हैं वो सोनू भैया वो रिकॉर्ड कर रहे हैं, ठीक, दोनों एग्जाम्पल समझना, बहुत बेहतरीन एक नंबर एग्जाम्पल है, ठीक। तो क्या हुआ कि अचानक से मैं पढ़ाते पढ़ाते चुड़ैल में कन्वर्ट हो गई, बिल्कुल ध्यान समझना, चुड़ैल में कन्वर्ट हो गई। अभी ये बैठे हुए हैं सोनू भैया तो उनको कोई डर नहीं लगेगा, चलन दो ठीक है, पर मे भी वो सोचेंगे कि मैडम उनको फैंसी ड्रेस चल रहा होगा इसलिए कर रही हैं। थोड़ी देर बाद मैं नॉर्मल हो गई। आपको पता है कि अभी उनको कुछ नहीं होगा, पर जैसे ही वो घर जाएंगे और अपने बिस्तर पे लेटेंगे तो उनको अचानक से मेरा वो चुड़ैल वाला फेस याद आ जाएगा और उनके जो है तो पसीना आने लगेगा, थरथराने लगेंगे, कपकपाने लगेंगे, मे भी उनको दूसरे दिन एडमिट भी कराना पड़ जाए। तो आप समझे कि इनके साथ हुआ क्या। आप समझिएगा कि जब तक उनकी नर्व्स उनको सिग्नल सारे ऑर्गन्स को जगा रही थी तब तक उनको कुछ समझ में नहीं आया, पर जैसे ही वो घर गए उनकी बॉडी में एक आ, अलग टाइप का सिस्टम शुरू हुआ, which is which is the autonomic nervous system. क्या कोई चाहता है कि उसे डर लगे? नहीं। पर ये जो सिस्टम होते हैं ये अपने आप ही एक्टिवेट होते हैं, इसमें तुम्हारा कोई रोल नहीं है। तो अगर हम किसी भूत को देख भी लेंगे और उस समय डर नहीं लगा तो इसका मतलब ये नहीं कि कभी नहीं लगेगा। जिस समय तुम उसे सोचना शुरू करोगे उस समय से डर लगना शुरू हो जाएगा। और ये बॉडी में अपने आप ही होता है और हम इसे पढ़ते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के अंदर। तो मैडम आपको डर किसने लगवाया? आपको डर लगवाया आपकी नर्व्स ने।
आपको डर किसने लगवाया? आपकी नर्व्स ने। तो suppose that if I am converting into a जो है तो चुड़ैल विच, तो होता क्या है कि भैया क्या करेंगे कि इनकी जो नर्व्स हैं, जैसे कौन सी नर्व्स निकलेंगी, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से एक नर्व निकलती है, रेड कलर से लिखती हूँ ताकि आपको और समझ में आए। इस नर्व का नाम होता है सिंपैथेटिक नर्व, ध्यान से समझिएगा, इस नर्व का नाम है सिंपैथेटिक नर्व। डन, समझ में आई बात? आप समझना ये क्या करी। तो सपोज that कि अब ये गए और लेटे और इनको ये याद आया कि ओ my God madam तो पढ़ाते पढ़ाते चुड़ैल बन गई थी। तो हुआ क्या कि ये जो नर्व, जो सिंपैथेटिक नर्व है, ये आपको पता है ये किससे जुड़ी हुई है, ये आपके जो है जुड़ी हुई है आपके हार्ट से। तो ये क्या करेंगे, सिंपैथेटिक नर्व एक हार्मोन निकालेगी और उस हार्मोन का नाम है बच्चों नॉर एड्रेनलिन। क्या है इसका हार्मोन का नाम? Nor adrenaline. जैसे इन्होंने ये सोचा कि ओ my God madam जो है madam was converted into the चुड़ैल, तो क्या हुआ कि सिंपैथेटिक नर्व जो इनके बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में जुड़ी हुई है वो सारे पार्ट्स में क्या निकालने लगेंगी, नॉर एड्रेनलिन नाम का हार्मोन। नॉर एड्रेनलिन नाम का हार्मोन जैसे ही निकलेगा वैसे इनको डर लगने लगेगा। डर कैसे लगेगा? हार्ट बीट तेज हो जाएगी, पसीना आने लगेगा, मे बी रोने लगे, ठीक है, मे बी इनको जो है तो वॉशरूम जाना पड़े, कप कपाने लगे, थरथराने लगे, बुखार आ जाए। तो ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि आपकी बॉडी के हर ऑर्गन में सिंपैथेटिक नर्व्स होती हैं। ये सिंपैथेटिक नर्व्स तब एक्टिवेट होती हैं जब सिंपैथेटिक नर्व कौन सा हार्मोन निकालती हैं, नॉर एड्रेनलिन। नॉर एड्रेनलिन आपके शरीर में डर पैदा करवाता है, जिससे आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, क्योंकि सिंपैथेटिक नर्व आपके हृदय मतलब हार्ट से भी जुड़ी हुई है। आपके पूरे दिन इनको डर ही लगता रहेगा, डर ही लगता रहेगा तो दूसरे दिन मेरी रिकॉर्डिंग कौन करेगा, ठीक है। तो थोड़ी देर के बाद ये नॉर्मल हो जाते हैं, तो थोड़ा ठीक है जाने दो यार, कल की कल देखेंगे। थोड़ी देर बाद क्या होता है कि जहां पर सिंपैथेटिक नर्व जुड़ी हुई है वहीं पर एक और नर्व जुड़ी होती है जिसे आप कहते हैं पैरासिम्पैथेटिक नर्व। कौन सी nerve? Parasympathetic nerve. Parasympathetic nerve एक दूसरा न्यूरोट्रांसमीटर निकालती हैं या हार्मोन निकालती हैं जिसे आप कहते हैं एसिटाइल कोलिन। अब जैसे ही एसिटाइल कोलिन निकलने लगेगा चीजें रिलैक्स हो जाएंगी, ये भी भूल जाएंगे कि कौन चुड़ैल था कौन इंसान था। दूसरे दिन हम फिर से रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देंगे। तो आपको समझ में आया कि हुआ क्या, कि जब इनको डर लगना शुरू हुआ तो हुआ ये कि इनके बॉडी में सिंपैथेटिक नर्व जुड़ी हुई है, ये सिंपैथेटिक नर्व एक हार्मोन निकालती है और इस हार्मोन का नाम होता है होता है आपका कौन सा हार्मोन, ये होता है नॉर एड्रेनलिन। नॉर एड्रेनलिन से आपको पूरे बॉडी में डर लगता है और जैसे ही बॉडी नॉर्मल फील करती है पैरासिम्पैथेटिक नर्व, या बॉडी नॉर्मल फील ही इसलिए करती है कि पैरासिम्पैथेटिक नर्व एक हार्मोन निकालते हैं जिसका नाम है एसिटाइल कोलिन। डन, इतनी बात समझ में आई। अच्छा, तो कार्डियक एक्टिविटी में जब आपको डर लग रहा था, जब आपको हार्ट बीट बढ़ी हुई थी, तो हुआ क्या, कौन सा हार्मोन निकल रहा है, सिंपैथेटिक, ठीक है। सिंपैथेटिक मतलब नॉर एड्रेनलिन निकल रहा है। जब कार्डियक एक्टिविटी नॉर्मल हुई, जब डर लगना कम हुआ, तो कौन सा हार्मोन निकल रहा है, एसिटाइलकोलिन। डन, कोई दिक्कत परेशानी इसमें I hope कि नहीं होनी चाहिए, ठीक। दूसरी जो कंट्रोल होता है हार्ट बीट में, ठीक, वो एक और कंट्रोल होता है which is due to the kidney के ऊपर एक ग्लैंड होती है जिसको आप कहते हैं एड्रिनल ग्लैंड। कौन सा ग्लैंड कहते हैं, एड्रिनल ग्लैंड, ठीक है। अब ये जो एड्रिनल ग्लैंड होती है ये एक हार्मोन निकालती है जिसका नाम होता है एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन, ठीक है। तो एड्रिनल ग्लैंड जो कि किडनी के ऊपर होती है ये हार्मोन निकालती है एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन। एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन ये भी सेम काम करते हैं। क्या काम करते हैं कि कार्डियक एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। बेसिकली क्या करते हैं, फ्लाइट फाइट फियर, ठीक है। तो अगर आपके पीछे कोई पागल कुत्ता दौड़ रहा है, ठीक है, आप मान लीजिए कि आपको दिख रहा है कि कुत्ता खड़ा, अचानक से वो पागल हो जाए और आपके पीछे दौड़ने लगे, तो आप क्या खड़े रहेंगे कटवाने के लिए? नहीं, आप दौड़ेंगे। तो जब आप दौड़ रहे हैं, जैसे ही आपको फील हुआ कि मे बी ये पागल हो सकता है भाई, तो हुआ क्या कि आपकी बॉडी में एक हार्मोन निकला जिसका नाम है एड्रेनलिन। एड्रेनलिन कहाँ से निकल रहा है? ये दो चीजों से निकलता है। एक तो निकलता है सिंपैथेटिक नर्व्स भी से निकालती हैं, और ये कहाँ से निकलता है? आपके एड्रिनल ग्लैंड से। तो जैसे आपको समझ में आया कि कुत्ता जो है पगला गया है, तो आप क्या दौड़ना शुरू करते हैं। तो फ्लाइट, आप इतना तेज दौड़ते हैं कि आप उड़ भी जाएंगे मे बी। फिर आप क्या करते हैं, अगर आपको कुत्ते ने दबोच लिया तो आप क्या करोगे, आपके पास ऑप्शन नहीं, तो आप लड़ोगे, फाइट, और डर तो आपको लग ही रहा है। तो बेसिकली हो क्यों रहा है आपकी, अच्छा ये सब कर रहे हो तो कार्डियक एक्टिविटी क्या है, बढ़ी हुई है ना, तो इसका मतलब ये कि जब आपको डर लगता है तो आपकी एड्रिनल जो ग्लैंड होती है वो भी हार्मोन निकालती है, the name is adrenaline and noradrenaline, flight fight और फियर। और जब आप को डर लग रहा होता है तो अब आपकी सिंपैथेटिक नर्व ये भी हार्मोन निकालती है जो कि एड्रेनलिन जैसा होता है। पर हमेशा डर और नहीं लगता रहेगा, हमेशा जो है तो कुत्ता नहीं भागता रहेगा। जब आपकी बॉडी नॉर्मल हो जाएगी तब आपकी बॉडी में एसिटाइल कोलिन रिलीज होगा, तब आपकी बॉडी रिलैक्स फील करेगी। जैसे अभी मैं बहुत रिलैक्स फील कर रही हूँ, मेरी हार्ट बीट नॉर्मल है, पर अचानक से कोई चुड़ैल बाजू में खड़ी हो जाए तो तुरंत एड्रेनलिन निकलने लगेगा और I will start running, ठीक है। तो क्या है, फिर वीडियो वीडियो गया, अपन तो दौड़ना शुरू करते हैं, तो एड्रेनलिन निकल रहा है, ओके। इस तरीके से आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है। इन सभी का सेंटर है कहां पर, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा में, ठीक है। आई बात समझ में? चलो आ जाओ, अब थोड़ा सा मैं आपको इतनी पूरी कहानी सुनाई ना, यही बोर्ड में लिखी हुई है, आओ देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलो देखिए क्या होता है, सबसे पहले हम लोग नर्वस कंट्रोल में बात करेंगे, ठीक है। नर्वस कंट्रोल मतलब आपकी कार्डियक एक्टिविटी, दिल की धड़कनों को कौन कंट्रोल करता है, नर्व्स। दिल की धड़कनों पर किसी का नियंत्रण नहीं है भाई, ये ये चीज याद रखो। आपकी दिल की धड़कनों पर नियंत्रण सिर्फ आपके दिल का है। ये मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था कि आपका जो हार्ट होता है वो स्पॉन्टेनियस होता है, वो अपने आप ही काम करता है, वो अपने आप ही तेज और धीमे होता है, उस पर किसी का कोई कंट्रोल नहीं। पर यह याद रखना कि जिस पर किसी का कंट्रोल नहीं होता उस पर आपके दिमाग का कंट्रोल है। तो आपकी बॉडी में टू टू थ्री परसेंट जो आपके दिल पर कंट्रोल है वो आपके दिमाग का है, और वो नहीं भी होगा तो दिल चलता रहेगा, कोई टेंशन नहीं है। Okay, so the cardiac centre which regulate the heart beat is found in the medulla oblongata of the brain. ये हीरो है पूरे बॉडी का, याद रखना, सब कुछ इसी के पास है।
This cardiac centre has two unit, मैंने आपको पहले ही बताया था, cardiac acceleratory centre and inhibitory centre, ठीक। तो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के पास दो पॉइंट होते हैं, एक होता है एसिलरेटरी और एक होता है इनहिबिटरी। मैं डायग्राम दिखा रही हूं अभी। From the cardiac acceleratory center, a pair of sympathetic nerves goes into the SS node. SS node कुछ नहीं है, SA node ही है, ठीक है। SA node, this center increases the rate of heartbeat. तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर जो कि मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास है, उससे कौन सी नर्व निकली बच्चों? सिंपैथेटिक नर्व। सिंपैथेटिक नर्व कहाँ गई बच्चों? एसए नोड में। एसए नोड को एक्टिवेट किया, भाई जल्दी काम करो यार, तुम तो कर ही रहे, थोड़ा तेज कर लो जरा आज। उसके बाद वाइल द कार्डियक इनहिबिटरी के बात अगर हम लोग बात करें तो कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर से निकलती है पैरासिम्पैथेटिक नर्व, या इन्हीं को आप वेगस नर्व भी कहते हैं। Vagus is the tenth cranial nerve. Cranial nerve मतलब दिमाग से निकलती है ये नर्व। तो ये जो होती है हार्ट बीट को नियंत्रित करती है, मतलब धीमे करती है हमेशा। तो कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर से कौन सी नर्व निकल रही है बच्चों? सिंपैथेटिक, जो हार्ट, हार्ट रेट को बढ़ा रही है। और कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर से कौन सी निकल रही है? पैरासिम्पैथेटिक और वेगस, जो कि हार्ट रेट को घटा रही है, ठीक है। नाउ हार्मोन, हार्मोनल कंट्रोल थोड़ा सा देख लें बच्चों, आ जाइए। हार्मोनल कंट्रोल में, हार्मोनल कंट्रोल में जो सिंपैथेटिक नर्व होती है वो कौन सा हार्मोन, अभी थोड़ी देर पहले हम यही एक घंटे चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं, गला सूख गया हमारा। देखो सिंपैथेटिक नर्व कौन सा हार्मोन निकालती है? Sympathin. Okay, it is not N, ठीक है, सी इट इज एन। तो सिंपैथेटिक, अ, जो नर्व्स होती है वो कौन सा हार्मोन निकालती है? सिंपैथेटिन। और इसका नाम दूसरा क्या होता है? नॉरएड्रेनलिन। ये हार्ट बीट को बेटा बढ़ा देते हैं। तो व्हेनेवर द सोनू भैया फील्स लाइक कि madam will converted into the चुड़ैल, the heart beat will increase. Now तो पैरासिम्पैथेटिक नर्व कौन सा हार्मोन निकालती है बच्चों? एसिटाइलकोलिन। तो जब उनको लगा कि नहीं मैडम ही थी, हमको लगा कि वो चुड़ैल है, तो आपके हार्ट बीट क्या हो जाएंगे? डिक्रीज, ठीक है। उसके बाद द एड्रेनलिन हार्मोन, ठीक, और थायरोक्सिन हार्मोन। एड्रेनलिन कहां से निकलता है? एड्रेनल ग्लैंड से। थायरोक्सिन कहां से निकलता है? थायराइड ग्लैंड से। तो ये जो दोनों हार्मोन होते हैं ये भी हार्ट बीट को बढ़ाते हैं। तो जब ये ज्यादा निकलेंगे तो हार्ट बीट बढ़ेगी और जब कम निकलेंगे तो हार्ट बीट घटेगी। तो जब थायरोक्सिन कम निकलता है तो हार्ट बीट घटती है, ब्लड कम मिलता है, इसलिए मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है, इसलिए आदमी मोटा हो जाता है, ठीक है, ओके। तो एड्रेनलिन हार्मोन और थायरोक्सिन हार्मोन जो कि एड्रेनल और थायरो-, थायराइड ग्लैंड से निकलते हैं, ये भी हार्ट बीट को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज इट। अब अपन डायग्राम देख लेते हैं एक बार, आ जाओ। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि मैं ये एग्जाम्पल लाती कहां से हूं। चलो आ जाओ। सो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा देखो, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के पास जो है ये सेंटर दिखाई दे रहा है ना, एक है कार्डियक एक्सेलरेटरी सेंटर, एक है कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर, ठीक। कार्डियक इनहिबिटरी सेंटर और एक्सेलरेटरी सेंटर से दो नर्व निकल रही है, रेड वाली इज द सिंपैथेटिक नर्व और ब्लू वाली इज द पैरासिम्पैथेटिक नर्व। जा कहाँ पे रही है? राइट पार्ट पे, मतलब ऐसे नोड के पास। ऐसे नोड को ये एक्टिवेट या धीमे करती हैं, ठीक है। आई बात समझ में? So this is the centre जो कि आपकी हार्ट बीट को कंट्रोल करता है। नाउ जब आपकी हार्ट बीट तेज हो जाती है, ठीक है, जब आपकी हार्ट बीट तेज हो जाती है तो इसे आप कहते हैं टेकीकार्डिया। इसको आप टेकार्डिया भी बहुत सारे लोग कहते हैं, ठीक। So once your heart beat increases up to 90, 90 वैसे कितनी होती है 72, पर अगर आपकी हार्ट बीट 90 से ऊपर हो जाए तो it is called as tachycardia. Done, आई बात समझ में? तो नॉर्मली आपका हार्ट बीट जो ईसीजी होता है वो ऐसा दिखाई देता है ना, पर अगर आपका ईसीजी ऐसा दिखाई देने लगे, आपका ये जो पी क्यू आर एस है ये इतने सारे दिखाई देने लगे, देखो कंटिन्यूसली तो दिख रहे हैं, तो it is called as tachycardia. Tachycardia कब कब होता है मुझे बताइए? जब आपको कोई स्ट्रेस हो, मतलब हार्ट बीट कब होती है? Whenever we are doing exercise, okay, when we are crying, when we are in the stress, when we are drinking coffee, और कब होता है जब हम बहुत ज़्यादा मोटे हैं, और कब होता है जब हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, ठीक है, और कब होता है बताइए मुझे जब कोई हम कोई हॉरर चीज़ देख रहे हैं, ठीक, और कब होता है जब हम लोगों का ब्लड फ्लो सही नहीं है, और क्या होता है जब हम लोग कोई शुगर वुगर खा लेते हैं, और कब होता है, बहुत सारे टाइप। जब भी आपकी हार्ट बीट इंक्रीज हो जाए इस टर्म को आप कहते हैं टेकीकार्डिया, ठीक, इसको आप टेकार्डिया भी कह सकते हैं, ठीक। नाउ अगर आपकी हार्ट बीट स्लो हो जाए, ठीक है, स्लो कैसे होगी? अगर आपकी हार्ट बीट बिलो द 60 हो जाए, 72 के बजाय 60 से कम हो जाए, तो it is called as bradycardia, okay, ठीक है। तो नॉर्मली आपका ईसीजी ऐसा रहता है, पर अगर आपका ईसीजी देखो पीक कितने कम दे रहा है, P Q R S complex की ओर ध्यान दीजिए आप, ठीक है, कितने कम दे रहा है, it is called as bradycardia, ठीक है। तो जब आपका, जब आप मान लीजिए कोई बीमार हैं आप तो बीपी लो है, खाना पीना ढंग से नहीं खाएं तो बीपी लो है, शरीर में ग्लूकोज की कमी है तो बीपी लो है, मोटापा है तो भी आपका बीपी लो हो सकता है, आपको थायराइड की बीमारी है तो बीपी लो हो सकता है, और बीपी कब लो हो सकता है, भोजन पानी नहीं मिला तो there are an number of reasons. तो जब आपका बीपी तेज हो तो it is called as tachycardia, जब आपका बीपी स्लो हो below the 72 it is called as bradycardia, ठीक है। तो अब आप देखिए नॉर्मल रिदम कैसा होता है, ऐसा होता है, पर ब्रेडिकार्डिया में धीरे धीरे हो रहा है, ठीक है, इंपल्स बहुत धीरे, देखो यहाँ पे इंपल्स तेज है, यहाँ पे इंपल्स स्लो है, तो ब्रेडिकार्डिया में हमेशा एस नोड हार्ट को बहुत धीमे धीमे सिग्नल देता है, यहीं पर टेकीकार्डिया में दनादन चला जाता है, ठीक। और आपको मैं बताऊं कि दिल की धड़कनें कभी भी तेज हो सकती हैं, जैसे कि कल अगर आपका रिजल्ट आने वाला है तो normally it is not considered as tachycardia, ठीक। टेकीकार्डिया का मतलब है कि हमेशा आपकी बीट जो है वो 72 से ऊपर है, नॉर्मली ऐसा नहीं होता। So this is all about the tachycardia, bradycardia, hormonal and nervous control of the heartbeat. I hope you learned and enjoyed the video. I know this is very easy and enjoyable and very interesting video. ठीक है, सो, सो मैंने इसमें आपको बिल्कुल लाइव एग्जाम्पल बताई, इसमें मैंने लिया और ऐसे जो जिनके नाम मैं आपको ले रही हूँ ये सजीव सजीव लोग हैं, ये जीवित हैं और ये आसपास मेरे बैठे हुए हैं और मुझे देख रहे हैं और मेरे ऊपर हंस रहे हैं। तो ये बिल्कुल लाइव एग्जाम्पल मैंने आपको लिया, इससे ज़्यादा बेहतरीन एग्जाम्पल आपको और कोई नहीं ले सकता। So I hope you learn and enjoy the video. See you in the next class. घर पे रहिए, सेफ रहिए। Thank you so much.